Hello learners, welcome to my channel CombineCS TheExtraStep. आज के इस वीडियो लेसन में मैं आपको UGC NTA NET का जो यूनिट वन है जिसमें हम discretemathematics पढ़ते हैं, उसमें जो ग्राफ थ्योरी है उस पर मैंने आपको प्रीवियस टर्न पे ये बताया था कि what is Hasse diagram, कैसे हम Hasse डायग्राम बनाते हैं और पोसेट्स में हम कैसे उसको कन्वर्जन करते हैं। उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम ये देखेंगे कि POSET में Maximal और minimum element कैसे फाइंड आउट करते हैं। सो, यहाँ पे मैंने आपको क्लियरली बताया है कि हमने लास्ट वीडियो में क्या पढ़ा था, poset to Hasse diagram conversion, how to identify poset, and हम सब एग्जाम्पल्स के थ्रू भी उसको समझे थे। आज के इस लेसन में हम मैं आपको बताऊंगी Maximal और Minimal एलिमेंट्स को हम कैसे फाइंड आउट करते हैं and Maximum and Minimum element को कैसे फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ पे you might be confuse कि Maximal और Maximum में क्या डिफरेंस है। तो मैं आप इस टर्म को ऐसे समझ सकते हैं, जैसे सपोज करें कि कोई क्लास है, ठीक है, उस क्लास में अगर मैंने ये ग्रेडिंग सिस्टम रखा कि 95 टू 100 के बीच में जिनका भी ग्रेडिंग आ रहा है वो सारे कैसे बच्चे हैं, उन सबको Maximal वैल्यूज़ मिली है। बट आप मुझे बताइए पूरे 95 से लेकर 100 के बीच में कोई एक ऐसा स्टूडेंट होगा जो कि सबसे ज़्यादा नंबर अचीव किया होगा, जो कैसा होगा, यूनिक होगा। तो हेंस ऐसी वैल्यू जो कि Maximal तो है बट उसमें भी वो यूनिक वैल्यू होल्ड करेगा, that value is known as either Maximum और Minimum. सेम कॉन्सेप्ट Minimum के भी साथ होता है कि अगर मैंने ये क्राइटेरिया डिफाइन कर दिया कि 40 से नीचे सारे बच्चे फेल हैं, तो उसमें कौन ऐसा बच्चा है जिसको सबसे Minimum मार्क्स आई है, तो it will also be a unique value. तो हेंस यहाँ से आपको क्लियर हुआ होगा कि both the terms that is Maximal Minimal and Maximum Minimum are different words and they have different concept in discretemathematics. ठीक है, तो let's start. But before starting today's lesson, let's start our day with positive thought और पॉजिटिव एनर्जी। तो सबसे पहले आज का सेशन में आपको जो NET जून 2019 में क्वेश्चन आया था उसके थ्रू एक्सप्लेन करना चाहूँगी। Question was consider the poset, which of the following is the correct statement. ठीक है, तो माइट भी आप लोग में से बहुत ऐसे यूजर्स होंगे जो जिनको ये कॉन्सेप्ट मालूम होगा, बट इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें, because at the last मैं आपको कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टिप्स प्रोवाइड करूंगी जो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो इस क्वेश्चन को हमें कैसे सॉल्व करना था, इसमें आपको ये जो नंबर्स गिवन है इसमें आपको डिविजिबिलिटी ऑपरेटर गिवन है, ठीक है। तो हमें क्या करना था, इससे एक Hasse डायग्राम ड्रॉ करना था। तो कैसे हम ड्रॉ करेंगे, हमें मालूम है कि 3 और 5 किसी से भी डिविजिबल नहीं है तो वो सबसे नीचे आ जाएगा। उसके बाद अगर हम 9 को लेंगे तो 9 3 से डिविजिबल है, तो हम एक सिंगल लाइन से इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये सिंगल लाइन क्या रिप्रेजेंट करता है, ये मैंने आपको ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में बताया था कि डिविजिबिलिटी मीन्स what, कि 9 is divisible by थ्री, इसीलिए हम इसको एक सिंगल लाइन से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम फिफ्टीन को लेंगे तो फिफ्टीन थ्री से भी डिविजिबल है और फाइव से भी डिविजिबल है, तो हम यहाँ पे एक सिंगल नोट के थ्रू उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सिमिलरली अगर आप ट्वेंटी फोर को देखेंगे तो क्या ट्वेंटी फोर नाइन से डिविजिबल है? नो। फिफ्टीन से डिविजिबल है? नो। तो क्या हम इसके ऊपर बना सकते हैं? नहीं बना सकते। तो ट्वेंटी फोर किससे डिविजिबल है? तो हमें मालूम है कि twenty four is divisible by only three. तो हेंस आपका ये एलिमेंट यहाँ पे आ जाएगा। और एट लास्ट जो फोर्टी फाइव है, फोर्टी फाइव हमें मालूम है नाइन से भी डिविजिबल है, फिफ्टीन से भी, थ्री से भी, फाइव से भी। तो जब हमने ये एरो यहाँ पे बनाया है, it means कि ऑलरेडी नाइन आपका थ्री से डिविजिबल है, तो फोर्टी फाइव भी आपका डिविजिबल हो जाएगा नाइन से भी और थ्री से भी। सिमिलरली आपका जो फोर्टी फाइव है वो फिफ्टीन से भी डिविजिबल है और फाइव से भी डिविजिबल है। तो I hope आपको ये इस क्वेश्चन में ये समझ में आया होगा कि जो आपको ये क्वेश्चन गिवन था उस क्वेश्चन को, POSET को हमें कैसे Hasse डायग्राम में कन्वर्ट करना है। इसके बाद इन्होंने क्वेश्चन ये पूछा है कि इसमें greatestelement कौन सा होगा और leastelement क्या होगा। तो आपको यहाँ पे ये समझना था कि जो क्वेश्चन सबसे बॉटम में है, जो एलिमेंट्स, जैसे यहाँ पे हम देखेंगे तो दो एलिमेंट हमारा बॉटम है, that is three and five, तो both elements are known as minimal, ठीक है। और Maximal क्या हो जाएगा? Greatest वैल्यू। तो Greatest वैल्यू यहाँ पे क्या है, आप सिर्फ फोर्टी फाइव को ऊपर देख के फोर्टी फाइव आंसर नहीं लगाएंगे, आप ये देखेंगे कि ट्वेंटी फोर भी एक ऐसा एलिमेंट है जो कि Greatest है। क्यों? क्योंकि ये आप देखिए इस एलिमेंट का भी सिर्फ थ्री से ही लिंकेज है और किसी से नहीं है, मतलब ये दोनों आपका क्या है, greatestelement है। तो यहाँ पे हमने ये तो फाइंड आउट कर लिया कि ये Maximal और Minimal में हमें ये वैल्यूज़ आएंगी, बट क्वेश्चन क्या पूछा है, उसने Greatest पूछा और लोएस्ट पूछा है। तो Greatest का मतलब होता है Maximum और लोएस्ट का मीनिंग होता है Minimum. तो जैसा अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था कि Greatest और लोएस्ट क्या होगा, यूनिक वैल्यूज़ होंगी। तो आप मुझे बताइए थ्री और फाइव क्या ये यूनिक वैल्यू होल्ड करता है? नहीं। सिमिलरली ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव अगर Maximal वैल्यू है तो इसमें यूनिक क्या है? कोई भी यूनिक नहीं है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, बोथ में फाइव हो जाएगा। हेंस इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा there does not exist a greatest element and a least element. तो इसी कॉन्सेप्ट को हमें आज बहुत अच्छे से समझना है, सो that कि अगर क्वेश्चन नेक्स्ट टाइम आया इस पे तो आपका वो गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आज हम यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट, हम ये समझते हैं कि what are the elements of poset. तो जो हमने अभी समझा कि Maximal, Minimal and Maximum, Minimum, उसको ही मैंने यहाँ पे डेफिनेशन में प्रोवाइड किया है। Maximal मीन्स what, कि an element is said to be maximal if it is not related to any other element in the partial order relation. मतलब कि ऐसा एलिमेंट जो कि इगोइस्टिक है, इगोइस्टिक मतलब क्या कि वो किसी भी दूसरे एलिमेंट से रिलेटेड नहीं है, बट सारे एलिमेंट उससे रिलेटेड है। मतलब आप समझ लीजिए मैंने ये एक नोट बनाया, ये एक नोट बनाया, ये एक नोट बनाया, तो ये जो एलिमेंट है ये इन दोनों से ये नहीं रिलेटेड है, ये सारे रिलेटेड है, क्योंकि हमने पहले ही वीडियो में पढ़ा है कि हमारा Hasse diagram bottom to top approach होता है। तो हेंस यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका Maximal मतलब वो एलिमेंट जो किसी से रिलेटेड नहीं है बट उससे सब रिलेटेड होते हैं। सिमिलरली Minimal क्या हो जाएगा, an element is said to be minimal if no other elements is related in the partial order set. जैसे अभी मैंने ये डायग्राम बनाया तो आप मुझे, हमें पता है कि बॉटम टू टॉप अप्रोच है, ठीक है, तो ये Greatest है और ये लोएस्ट है, तो इसके नीचे कोई है नहीं है, it means यही हमारा क्या हो जाएगा, minimalelement हो जाएगा। और अगर आपको ये ग्राफ गिवन है तो इस ग्राफ में आप मुझे बताएंगे कि इसमें क्या, इस चारों में से वैल्यूज़ क्या होल्ड करेगी। कमेंट सेक्शन में आप मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है, कि ये ग्राफ गिवन है, इसमें आपका Maximum क्या होगा, Minimal क्या होगा और ये दोनों एलिमेंट्स क्या होगा। सिमिलरली आपका Maximum और Minimum क्या होगा, an element is said to be maximum और greatest if it is not related to any other element but every element is related to it in a partial order relation, और if Hasse diagram has only one maximal element then it is also known as maximum. मतलब जो अभी मैंने आपको समझाया कि अगर कोई एलिमेंट Maximal है तो वो Maximum भी होगा। I repeat कि Maximum है तो ये होना कंपलसरी नहीं है, बट अगर वो Maximal है तो Minimal भी होगा। सिमिलरली आपका Least के भी साथ होता है। तो इस पूरे कॉन्सेप्ट को मैं एक एग्जाम्पल से आपको एक्सप्लेन करती हूँ। सपोज आपका ये POSET गिवन है, ठीक है, तो इसका हम Hasse डायग्राम में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो हमें मालूम है कि 1 2 3 4, तो 1 एक ऐसा एलिमेंट है जो 2 को भी डिवाइड करेगा, लेस देन इक्वल्स टू है ना, यहाँ पे डिवाइड, और यहाँ पे आपको ये ध्यान देना है कि कौन सा ऑपरेटर है, तो यहाँ पे ऑपरेटर कौन सा, लेस देन इक्वल्स टू। तो हमें मालूम है कि 1 is less than 2, 2 is less than 3, 3 is less than 4, तो हमारा इस तरीके से डायग्राम बनेगा, ठीक है। और 1 सबसे नीचे है, क्यों? क्योंकि 1 सबसे छोटा है और 4 यहाँ पे सबसे बड़ी वैल्यू है। तो हमें मालूम था कि अगर इसे हम फर्स्ट टाइम POSET को Hasse में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पे आपका POSET क्या होगा, जिसमें रिफ्लेक्सिव भी होगा, एंटीसिमेट्रिक भी होता है और आपका ट्रांजिटिव भी होता है। रैट, आप रैट से इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे रिफ्लेक्सिव होने का मतलब सेल्फ लूप हो जाएगा, एंटीसिमेट्रिक का मतलब कि डायगोनल एलिमेंट्स अलाउड होंगे, और आपका ट्रांजिटिव का मतलब कि अगर ए से बी है, बी से सी है तो ए से सी हो जाएगा। तो हमने क्या किया, इस डायग्राम को यहाँ पे इस फॉर्म में रिप्रेजेंट किया, और जैसा कि हमने पढ़ा था कि Hasse डायग्राम में कन्वर्ट करने के लिए उसको Minimum कन्वर्ट करना होता है, तो सबसे पहले आप यहाँ से सेल्फ लूप रिमूव करेंगे, सारे ट्रांजिटिव रिलेशंस रिमूव करेंगे और सारे पैरेलल एजेस रिमूव करेंगे, तो फाइनली आपका ये डायग्राम आएगा। और हम इसमें डायरेक्शंस भी रिमूव करते हैं। डायरेक्शन इसलिए रिमूव करते हैं because हमें मालूम होता है कि ये बॉटम टू टॉप अप्रोच है, तो आपका ये वाला फाइनल होगा। तो I hope इस क्वेश्चन से आपको ये समझ में आया होगा कि अगर कोई POSET गिवन है तो उसका Hasse डायग्राम कैसे बनाना है। तो ये क्वेश्चन का टाइप 1 है।
इसके बाद इसी क्वेश्चन में वो आपसे ये पूछ सकता है कि इसमें Maximum बताइए, Minimum बताइए और Maximal बताइए, Minimal बताइए। तो इस डायग्राम का बताइए क्या होगा। जैसा कि इस फिगर को देख के ही क्लियर है, इसमें एक सिंगल यूनिक वैल्यू है, तो ये क्या हो गया आपका Minimal. सिमिलरली एक सिंगल टॉप वैल्यू है तो वो क्या हो जाएगा Maximal. और because कि वन और जो फोर है वो यूनिक है, hence it will also a maximum and minimum. तो इस तरीके से हमने एक क्वेश्चन को समझा और उसमें ये समझा कि उस क्वेश्चन से डिफरेंट क्वेश्चंस कैसे बन सकते हैं। उसके बाद मैंने आपको कुछ और यहाँ पे क्वेश्चन प्रोवाइड किया है। जैसे आप ये डायग्राम देखिए, इस डायग्राम में आपको सिमिलरली Maximal, Minimal और डिफरेंट एलिमेंट्स फाइंड आउट करना है। तो ये जो डायग्राम है इसमें आप कैसे फाइंड आउट करोगे, तो ये देखिए, सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि जैसे ये डायग्राम है इसमें सारे नोड्स आपस में इंटर रिलेटेड है, ठीक है। तो एक ए ऐसा एलिमेंट है जो कि सबसे रिलेटेड है। आप देखिए अगर एफ नोड को लेंगे, हम एफ को लेते हैं, ठीक है, अगर आप एफ को लेंगे तो एफ भी कैसे से रिलेटेड है, ए से डी पे जाएंगे और इससे एफ पे जाएंगे, और अगर आई पे जाना है तो एफ से जी पे और हम आई पे जा सकते हैं। हेंस ये जो आपका डायग्राम वन है इसमें आपका क्या हो जाएगा, जो ए है वो आपका Minimum भी है और Minimal भी है। सिमिलरली I सबसे रिलेटेड है तो वो Maximal भी हो जाएगा और Maximum भी होगा। अब आप मुझे क्वेश्चन टू का देखिए बताइए, आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी वीडियो को पॉज करके बता सकते हैं। अब टू को अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे क्लियरली हमें दिखता है कि जो ए और बी है, ठीक है, वो दोनों Minimal है, और अगर ये दोनों Minimal हो गया तो क्या यहाँ पे Minimum वैल्यू एग्जिस्ट करेगा? नहीं एग्जिस्ट करेगा, एग्जिस्ट करेगा। हिंस इसमें हमें Minimal तो मिलेगा, Maximal भी मिलेगा, क्योंकि ये दोनों आपका Maximal है, बट इसमें आपका Minimum एंड नो Minimum और नो Maximum, इसमें आपको Maximum और minimum एलिमेंट नहीं मिलेगा, ठीक है। सिमिलरली जो क्वेश्चन थ्री है इसमें भी आप देखिए, आप ये नहीं समझेंगे कि ये दो डिसजॉइंट ग्राफ है, इसमें ग्राफ का कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं आएगा। आप ये समझेंगे ये दोनों पैरेलल एज है, तो ये अगर पैरेलल एज है यहाँ पे तो हाँ यहाँ पे ए और सी दोनों फिर से Minimal हो गया, Minimal हो गया तो यहाँ पे Minimum वैल्यूज एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो इस तरीके से हमने क्या समझा कि every Hasse diagram has at least one or more maximal और minimalelement. हो सकता है किसी डायग्राम में आपके एक से ज़्यादा Minimal और Maximal वैल्यू एग्जिस्ट हो, जैसा कि इस दोनों डायग्राम में है, बट इस दोनों डायग्राम में हमें Minimum और Maximum वैल्यूज नहीं मिला because इसमें एक से ज़्यादा है और हमें मालूम है कि Maximum होने के लिए या Minimum होने के लिए हमें यूनिक वैल्यू चाहिए। तो इस तरीके से I hope आपको क्लियर हुआ होगा कि what is the difference between Minimum and minimal. Similarly what is the difference between maximal and maximum. अब ये मैंने कुछ और भी डायग्राम दिया है, इसमें भी आप समझ सकते हैं। जैसे सपोज मैंने एक आपको नोट दे दिया सी और डी, आपसे पूछा सी और डी का अपर बाउंड क्या होगा, तो अपर बाउंड मतलब जो एरो उससे ऊपर जा रही है, तो सी और डी कहाँ पे जाके मीट हो रहा है, ई पे जाके हो रहा है, ठीक है, तो इसका अपर बाउंड आ जाएगा ई। सिमिलरली इसका लोअर बाउंड क्या हो जाएगा, तो ए। तो यहाँ पे हम ये बोल सकते हैं कि अगर हमें सिंगल ए मिल गया तो ये इसका लोअर बाउंड है और ये इसका अपर बाउंड है। मैं यहाँ पे उसी कॉन्सेप्ट को अपर बाउंड और लोअर बाउंड के कॉन्सेप्ट में इसीलिए बता रही हूँ क्योंकि मैं नेक्स्ट आपको पढ़ाऊंगी लैटिस। तो लैटिस समझने के लिए आपको ये कॉन्सेप्ट को समझना ज़रूरी है। कुछ भी नहीं है, वो सेम ही कॉन्सेप्ट है, बस यहाँ पे अपर बाउंड और लोअर बाउंड में उसको हम बोलते हैं। सिमिलरली हम दूसरा डायग्राम देख लेते हैं, ये वाला। तो इसमें जी और एफ है, ठीक है, जी यहाँ पे जी है और यहाँ पे एफ है। तो आप बताइए जी और एफ को अगर हम डायग्राम में देखेंगे तो इसका अपर बाउंड क्या हो जाएगा, तो इसका अपर बाउंड हो जाएगा आई और जी खुद भी हो जाएगा, क्योंकि अगर आप एफ का देखेंगे, एफ, एफ का अपर बाउंड क्या होगा, वो जी से भी रिलेटेड है और आई से भी रिलेटेड है, इसलिए अपर बाउंड में ये दोनों आएगा। और इसका अगर हम लोअर बाउंड देखेंगे तो ये दोनों किससे रिलेटेड है, तो आप देखिए एफ और जी, इसके नीचे क्या क्या है, D E A F, hence इसका आंसर क्या हो जाएगा इस तरीके से। तो आप और भी प्रैक्टिस करिए कि हम कैसे अपर बाउंड और लोअर बाउंड फाइंड आउट करते हैं। इनकेस अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है आप मुझे वो कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं नेक्स्ट टर्न पे उस कंफ्यूजन को ज़रूर दूर करूँगी। उसके बाद this page is, this slide is very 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 important, जिससे मैंने आपको सारा इंपॉर्टेंट कंक्लूजन प्रोवाइड किया है जो एग्जामिनेशन में आप क्विकली रिवाइज कर सकते हो कि every Hasse diagram will have at least one maximal and minimal. मतलब कोई भी एक डायग्राम होगा उस डायग्राम में मिनिमम आपको एक Maximal और एक minimalelement तो रहेगा ही। जैसे अगर मैंने आपको ये डायग्राम पूछा, ठीक है, ये अगर सपोज मैंने यहाँ पर अगर एक ऐसे बना दिया, सिंगल एक नोड बना दिया, तो ये सिंगल नोड अगर मैंने ड्रॉ किया, सिर्फ इसमें वर्टेक्स है, कोई एज नहीं है, तो क्या इसमें एलिमेंट नहीं होगा? तो नहीं, हम ऐसा नहीं बोल सकते। इसमें एक ही एलिमेंट है जो Maximal Minimal भी होगा और Maximum Minimum भी इसमें एग्जिस्ट करता है। तो नेक्स्ट हमारा पॉइंट क्या है, every Hasse diagram will have at most one greatest and least. मतलब कि आपका Greatest और Least क्या होगा, सिर्फ एक यूनिक वैल्यू होगी, आइदर ज़ीरो होगा या तो नहीं तो नहीं होगा। और Greatest को आप क्या बोल सकते हो, Greatest को हम Maximal भी बोलते हैं या टॉप मोस्ट भी बोल सकते हैं। सिमिलरली Least को हम क्या बोल सकते हैं, Minimal, और यहाँ पे हो जाएगा बॉटम मोस्ट। तो ये दोनों आपका क्या हो जाएगा, यूनिक हो जाएंगे वैल्यूज़, ठीक है, जो Greatest और Least होते हैं। उसके बाद हमने प्रीवियस वीडियो में ये देखा था कि POSET क्या होता है, इसमें हम रैट रिलेशंस होता है। रैट मीन्स what, कि रिफ्लेक्सिटी, एंटीसिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव। उसके बाद हमने ये समझा था कि how to identify a given Diagram is in poset. उसमें डायरेक्शंस मैटर करता है, बॉटम टू टॉप जाते हैं, कोई सेल्फ लूप नहीं होता, no transitive relation and no horizontal edge. तो आप इस तरीके से अपने शॉर्ट रिवीजन पेजेस बनाइए। इसके बाद मैं नेक्स्ट टर्न पे आपको ये बताऊंगी कि कैसे हम लेटिस आइडेंटिफाई करते हैं। इसके लिए आपको लोअर बाउंड अपर बाउंड जो अभी मैं प्रीवियस बता रही थी उसका कॉन्सेप्ट मालूम होना बहुत ही ज़रूरी है, तो आप प्लीज़ उसको प्रैक्टिस करिए। इनकेस अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप वो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then I will request you to subscribe my channel and press the bell icon and stay tuned, because मैं इसी तरीके से और भी इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो आपके टू ट्वेंटी ट्वेंटी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो लेके आऊँगी। With these words thank you so much.